हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका मेरे एक नई वीडियो में। फाइनली बजाज ने लॉन्च कर दी है दुनिया की सबसे पहली बाइक CNG के साथ। ये इसकी चाबी है और जो बाइक है ना वो आपके सामने है। दुनिया की पहली CNG bike है। आज ये वीडियो के अंदर आपको मैं कंप्लीट डिटेल में ये बाइक के बारे में बताऊंगा कि भाई CNG में आपको माइलेज क्या मिल सकता है, क्या इसका प्राइस है, कितने इसमें वेरिएंट्स है, कितने आपको इसमें कलर्स मिलते हैं। चलाने का जो वीडियो आएगा ना वो बाद में आएगा, अभी सिर्फ हम वॉक अराउंड करेंगे। तो सबसे पहले आपको मैं इसकी डिज़ाइन दिखा देता हूँ चारों तरफ से ऐसे घूम के। It looks very beautiful. शायद वीडियो में उतनी अच्छी आपको शायद नहीं दिख रही होगी, but in real it looks very beautiful. एक बाइक पहले आती थी कोई दूसरी कंपनी की तरफ से, जिसका थोड़ा सा लुक आपको इसमें देखने को मिलेगा, बट रियल में आपको बहुत अच्छी ये दिखेगी। बहुत कम्पैक्ट बाइक है और शायद वीडियो में आपको छोटी दिखेगी because मैं इसको वाइड एंगल में शूट कर रहा हूँ, बट काफ़ी बड़ी बाइक है। अब हम बात करते हैं प्राइस के बारे में। प्राइस के बारे में बात करने से पहले आपको बता दूं, इसमें आपको 3 वेरिएंट्स मिलते हैं। 3 वेरिएंट्स में जो सबसे टॉप वाला है उसमें आपको डिस्क मिलेगा और LED headlamp मिलेगी। ये जो वेरिएंट है ये टॉप वेरिएंट है, इसका प्राइस है 1,10,000 रुपीज़। दूसरा जो इससे कम वाला वेरिएंट है, मिडिल वाला, उसमें आपको ड्रम ब्रेक मिलेगा और उसमें आपको फुल LED headlamp मिलेगी। उसका प्राइस है 1,05,000 रुपीज़। तो अगर आप 5,000 रुपये ज़्यादा दोगे तो आपको डिस्क ब्रेक वाला वेरिएंट मिल जाएगा। तीसरा जो वेरिएंट है उसमें आपको ड्रम ब्रेक मिलेगा, बट उसमें आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलेगा। उसका प्राइस है 95,000 रुपीज़। सो इसका एंड जो लोवेस्ट वेरिएंट है उसका जो प्राइस का डिफरेंस है वो ऑलमोस्ट 15,000 रुपये का है। 7 कलर ऑप्शन आपको मिलते हैं, जो आपको कलर अच्छा लगे वो आप ले सकते हैं। अब आपको बताता हूँ कि इसके अंदर आपको और क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले हम इसकी जो चाबी है ना वो लगा देते हैं। और ये एकदम से कन्वेंशनल बाइक है, ऐसा नहीं है कि भाई इसको CNG में दिया है इसका मतलब बहुत कुछ आपको इसमें मिलने वाला है। बहुत ही ईजी बाइक है। और अब आपको मैं सामने से दिखाता हूँ। तो जैसे आप इग्निशन ऑन करोगे यहाँ पे आपको जो लाइट्स वगैरह है वो कुछ भी देखने को नहीं मिलेंगी, बट ये सेटअप जो है ना ये फुल्ली LED headlamp setup है। जितने भी लाइट्स इसमें आपको मिलेंगे सबके सब LEDs मिलेंगे। ब्लिंकर्स जो है ना वो आपको यहाँ पे हेलोजन के साथ मिलेंगे। और ये बाइक का नाम है फ्रीडम, तो फ्रीडम का यहाँ पे बोर्ड लगाया गया है। और इसके अलावा अगर आप सस्पेंशन पे देखोगे ना, यहाँ पे भी आपको फ्रीडम का नाम देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक अलग सी डिज़ाइन दी गई है। बेसिकली क्या होता है, जब आप नॉर्मल कोई बाइक लेते हो ना कम्यूटिंग सेगमेंट की, उसमें आपको ये सब ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है। बट यहाँ पे जो क्वालिटी, जो डिज़ाइन इन्होंने दी है पैनल्स वगैरह की, वो बहुत ही अच्छी है। मतलब एक यूनिक बाइक का आपको फील मिलेगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा फिन्स के जैसा दिखाई देगा, मतलब ये सिर्फ डिज़ाइन है जहाँ तक मुझे पता है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है। थोड़ा सा बाइक को मैं ऐसे कर देता हूँ। एंड ये काफ़ी मोटा है, यहाँ पे दोनों ही तरफ फ्रीडम का नाम लिखा गया है। टायर की हम बात करें तो यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर मिलते हैं और जो व्हील है उस पर आप देख सकते हैं आपको ब्लू कलर के जो स्टिकर्स है वो देखने को मिलेंगे। सामने जो आपको टायर दिया गया है वो 90 सेक्शन का है और ये जो टायर है ये 17 इंच का रहेगा। पीछे आपको 16 इंच का टायर मिलेगा। फिर से आपको बता दूं यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर मिलने वाला है।
ये जो इसका डिस्क है, इसका साइज़ ऑफिशियली हमें कुछ बताया नहीं गया, बट मेरे हिसाब से ये 220 mm का डिस्क रहेगा। सिंगल डिस्क आपको यहाँ पे मिलता है। ABS इसके अंदर आपको नहीं मिलता है। पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलेगा, मेरे हिसाब से 130 mm का ड्रम ब्रेक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा कचरा वचरा ना गिरे आपके ऊपर और इंजन के ऊपर, यहाँ पे आपको मड गार्ड दिया गया है, जिससे क्या है थोड़ा सा और एक्सटेंडेड यहाँ पे आपको एक पैनल दिया गया है। और बाइक को आपको यहाँ से मैं फिर से दिखा देता हूँ, तो बाइक कुछ ऐसे दिखती है। अब हम बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। तो ये है 125 cc का इंजन, एयर कूल्ड इंजन है ऑब्वियसली, और इसका पावर आउटपुट है 9.5 हॉर्स पावर का और 9.7 Nm इसका टॉर्क आपको मिलता है। अराउंड 8000 RPM का आपको जो पावर है वो मिल जाएगी। किक आपको दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। गाड़ियाँ आजकल बिना किक के आ रही है, बट यहाँ पे आपको बजाज ने किक दिया है। ये आपको बाई डिफ़ॉल्ट मिलता है, क्रैश गार्ड और इंजन गार्ड मैं इसको कह सकता हूँ। बाकी नीचे आपको एक प्लेट और दी गई है ताकि जो इसका एग्जॉस्ट है वो अगर नीचे हिट भी करे आपकी बाइक किसी स्पीड ब्रेकर वगैरह पे, तो एग्जॉस्ट को कुछ नहीं हो। पार्ट्स की क्वालिटी वगैरह बहुत अच्छी है मेरे हिसाब से। जब हम राइड करेंगे इसको उस टाइम पे टेस्ट करके बताएंगे। यहाँ पे हॉर्न दिया गया, सिंगल हॉर्न आपको मिलता है। अब हम बात करते हैं इसके टैंक के बारे में। तो देखो इसकी जो टैंक है ना वो 2 लीटर की है। इसमें आपको पेट्रोल एंड CNG दोनों मिलता है। 2 किलो की आपको CNG की जो टैंक है वो इसके नीचे मिलेगी, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। मैं एक बार आपको ओपन भी करके दिखा दूंगा। इसके अलावा ये जो है ना ये पार्ट, ये यहाँ पे टैंक है, पेट्रोल का टैंक। सो 2 लीटर का पेट्रोल का टैंक मिलता है एंड 2 किलो का जो CNG का टैंक है वो आपको यहाँ पे दिया गया है। अब आप बोलोगे कि भाई CNG भरवानी कैसी है, पेट्रोल कैसे भरवाना है, तो आपको दोनों ही ऑप्शन एक ही जगह पे दिए गए हैं। इसको खोलो, यहाँ पे आपको CNG भरवाने का जो ऑप्शन है वो दिया है। यहाँ पे पेट्रोल 2 लीटर का पेट्रोल टैंक है और माइलेज वगैरह क्या है वो आगे आपको मैं वीडियो में बताने वाला हूँ। ये प्लास्टिक पार्ट्स आपको दिए गए हैं, फ्रीडम का नाम यहाँ पे लिखा गया है, बजाज का लोगो आपको यहाँ पे दिया गया है। एंड ये सेगमेंट में नहीं, जितने भी कम्यूटिंग सेगमेंट की बाइक्स हैं ना सब में बड़ी ये सीट है। मतलब मेरे हिसाब से 4 लोग आराम से बाइक पे बैठ सकते हैं। हालांकि मैं कहूँगा कि 4 लोग नहीं बैठना है, बट अगर आपको कभी एडजस्ट करना है तो वो आप कर सकते हैं। ये बाकी ये साइड से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको मोनो लिंक सस्पेंशन दिया है, जो फार बेटर है हाई स्पीड स्टेबिलिटी के लिए, कंफर्टेबल राइड के लिए। एट the same time ये जो पार्ट है ना यहाँ पे जो CNG की जो पाइप्स वगैरह होती है ना जो इंजन में जाता है वो यहाँ पे इसके पीछे आपको देखने को मिलेगा। हालांकि you can see it now. So इसके पीछे पाइप्स वगैरह पूरा दिया गया है। अगर आप देखोगे तो जो टायर है ना ये 120 सेक्शन का टायर यहाँ पे आपको दिया गया है, 120/70 16 इंच का। सामने वाला मैंने आपको बताया था ना कि 17 इंच का, यहाँ पे आपको 16 इंच का 1 इंच छोटा टायर आपको यहाँ पे दिया गया है। बाकी स्टिकर्स आपको देखने को मिलते हैं। ये पीछे आपको मड गार्ड दिया गया है और ये जो वेरिएंट है ये पीछे ड्रम ब्रेक के साथ आता है। आप चाहे तो उसको एडजस्ट कर सकते हैं। मेरे हिसाब से 130 mm का ड्रम ब्रेक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। The same time exhaust की डिज़ाइन काफ़ी अच्छी मुझे लगी। यहाँ पे आपको एग्जॉस्ट का जो हीट शील्ड है वो दिया गया है एंड पीछे फुट पैक्स, पीछे से बाइक कुछ ऐसी दिखती है।
अब इसका जो की है ना मैं ऑन कर देता हूँ ताकि आपको पीछे जो टेल लैम्प है वो देखने को मिले। I guess मुझे ब्रेक दबाना पड़ेगा। जैसे आप ब्रेक दबाओगे तो लाइट ऐसी कुछ जल जाएगी। ग्रैब रेल दिए गए हैं, बॉडी कलर्ड एंड सीट का जो पैटर्न है आप देखिए, काफ़ी कंफर्टेबल सीट मेरे हिसाब से ये रहने वाली है। बट एनीवेज जब हम इसको चलाएंगे वो टाइम पे आपको बताने वाला हूँ। इंडिकेटर्स की क्वालिटी बहुत अच्छी है और थोड़ा सा मुझे स्मोक्ड फील ये इंडिकेटर्स दे रहे हैं। पीछे से बाइक कुछ ऐसी दिखती है। नंबर प्लेट आप यहाँ पे लगा सकते हैं। रिफ्लेक्टर्स आपको यहाँ पे दिए गए हैं तीनों ही तरफ, ये और दोनों साइड में। ये साइड में अगर आप आओगे तो यहाँ पे आपको ओपन चेन दी गई है जिसका आपको मेंटेनेंस करना है। एंड छोटा सा साड़ी गार्ड यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे भी आपको साड़ी गार्ड देखने को मिलता है। लेडीज़ फुटरेस्ट आपको बाई डिफ़ॉल्ट मिल जाएंगे। अब अगर आप पूछोगे NG04 क्या है तो मुझे कुछ ये बताया नहीं गया इसके बारे में, तो मैं भी आपको बता नहीं पाऊंगा। बट अगर आपको पता है NG04 क्या है तो कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। 5 स्पीड गियर बॉक्स यहाँ पे दिया गया है, 1 neutral 2 3 4 5, 5 speed आपको यहाँ पे गियर बॉक्स मिलता है। Side stand cut off sensor आपको मिलता है। साइड स्टैंड के साथ ही साथ आपको मिडिल स्टैंड भी मिलता है। अगर आपको चेन वगैरह क्लीन करना है तो आप मिडिल स्टैंड पे इसको लगा के क्लीन कर सकते हैं। एंड मजबूती जो है ना इसकी, जो इंजन जो गार्ड है, क्रैश गार्ड है, उसकी काफ़ी अच्छी है। हील एंड टो आपको शिफ्टर यहाँ पे दिया गया है। ओवरऑल बाइक का जो वजन है ना वो है 147 किलो, जो आपको थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा ये सेगमेंट की बाइक के लिए, because जो टैंक है ना CNG का, उसका थोड़ा वजन ज़्यादा होता है। अब हम बात करते हैं इसके हैंडल बार के बारे में। तो यहाँ पे आपको एक सिंगल पाइप हैंडल बार दिया है, बट थोड़ा सा रेज्ड यहाँ पे दिया गया ताकि जो राइडर बैठता है ना बाइक पे उसकी तरफ हैंडल बार है। इसके अलावा यहाँ पे आपको क्लच, ब्रेक, लीवर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। High beam, low beam and pass का स्विच आपको यहाँ पे दिया गया है। ये जो है ये पेट्रोल से CNG, CNG से पेट्रोल कन्वर्जन का ऑन the go switch आपको यहाँ पे दिया गया है। आप चलाने के टाइम पे ही इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये बटन मेरे हिसाब से ये ब्लूटूथ का है, इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है जो आपको मैं आगे बताने वाला हूँ। ये इंडिकेटर आपको दिए गए हैं, ये हॉर्न आपको दिया गया है, काफ़ी लाउड है। राइट हैंड साइड में आपको ये स्टार्ट करने का स्विच दिया गया है। बाकी और आपको यहाँ पे कुछ मिलता नहीं है। इसमें आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम जो है ना वो भी मिलता है, मतलब पीछे का ब्रेक दबाओगे तो सामने का ब्रेक अपने आप थोड़ा सा प्रेस हो जाएगा। चाबी आपको फिर से दिखा देता हूँ, ऐसी चाबी मिलती है। ये आपको रिवर्स डिजिटल स्क्रीन दी गई और I can say digital screen आपको यहाँ पे दी गई है। और फ्रीडम डेमो 123 इसका नाम यहाँ पे आ रहा है। इसमें आपको odometer reading, time and speed आपको दी गई है। गियर पोजीशन इंडिकेटर आपको यहाँ पे दिया गया है। बटन्स प्रेस करके देख लेते हैं। पेट्रोल मोड है और मोड्स वगैरह देखने के लिए clock, Bluetooth on and off, यहाँ पे ये आपको ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पे और कोई आपको फिजिकल बटन देखने को नहीं मिलता है। और मिरर्स की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, स्पेशली मुझे ना ये लंबे वाले मिरर्स काफ़ी पसंद आते हैं। अब हम बात करते हैं इसके रेंज के बारे में। तो देखो इसमें आपको 2 किलो का CNG का टैंक मिलता है, 2 लीटर का पेट्रोल टैंक मिलता है। सो जो रेंज है ना वो कंबाइंड 330 किलोमीटर्स है। मतलब आप 2 किलो CNG and 2 litre petrol भराओगे तो दोनों का मिक्स आप 330 किलोमीटर चला पाओगे। CNG का माइलेज है पर किलो, मतलब 1 किलो CNG से आप 102 किलो इसको मिनिमम चला पाओगे। सो कौन है, कौन है?
गोलमाल है भाई साहब, गोलमाल है।
हाँ। सो ओवरऑल 330 कंबाइंड आपको माइलेज मिल जाएगा, which is really good because एक बार आप 4 लीटर भरा लोगे, 2 किलो आपका CNG हो गया, 2 लीटर आपका पेट्रोल टैंक हो गया, तो 330 की रेंज आपको मिल जाएगी। 65 1 किलोमीटर पर लीटर का अगर आप देखोगे तो 2 लीटर में ऑलमोस्ट आपको 130 की वो रेंज मिल जाएगी। सो कंबाइंड रेंज है 330 kilometres in single tank, which includes petrol plus CNG। So now अभी हम बाइक को स्टार्ट करेंगे और इसकी एग्जॉस्ट की साउंड है ना वो सुनाएंगे। परफेक्ट। तो ओवरऑल बाइक आपको कैसे लगी मुझे नीचे कमेंट करके आप ज़रूर बताएं, और डिज़ाइन आपको कैसे लगी बाइक की मुझे नीचे कमेंट करके आप ज़रूर बताना। So now please go ahead and comment how did you like the bike. अच्छी लगी आपको बाइक तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, और क्या जानना आपको ये बाइक के बारे में मुझे ज़रूर बताएं। मेरे पास आज बाइक है यहाँ पे, और आप मुझे जो भी पूछोगे ये बाइक के बारे में वो सब डिटेल्स आपको ये वीडियो के अंदर शायद तो मिल गई होंगी, और अगर नहीं मिली तो आपको मैं अलग से एक वीडियो बना के बता दूंगा। एंड प्लीज़ लाइक ज़रूर करें वीडियो को। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, ride safe and always wear your helmet.